reliance ने डीमर्जर की डेट अनाउंस कर दी है, तो आज की वीडियो में हम इस न्यूज़ के हर एक पॉइंट को कवर करेंगे। एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है, reliance को बाय करने का क्या ये सही मौका है, क्या हमें फ्री में शेयर मिलने वाले हैं, जो न्यू कंपनी बननी है उसके बोर्ड मेंबर कौन कौन से है, डीमर्जर किस रेशियो में हो रहा है, क्या रिकॉर्डेड है, सब कुछ हम कवर करेंगे। आपके भी काफी सारे डाउट होंगे इस न्यूज़ के रिगार्डिंग, वो मैं ऑलरेडी ही इस वीडियो में कवर कर दूंगा, तो इसलिए वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना। देखिए, reliance ने लास्ट ईयर ये अनाउंस कर दिया था कि डीमर्जर की प्लानिंग कर रहे हैं, मतलब वो अपने बिजनेस में से फाइनेंशियल सर्विसेज वाले सेगमेंट को अलग से लिस्ट करना चाह रहे थे, जिसका नेम उन्होंने JFSL रखा है, मतलब Jio Financial Services limited. अब ये ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है। reliance ने ये इन्फॉर्म किया है 5 जुलाई 2023 को कि NCLT मतलब नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने 28 जून 2023 को डीमर्जर को मंजूरी दे दी है। तो अब जियो फाइनेंशियल सर्विस के बिजनेस को अलग कर दिया जाएगा। ये बेसिकली एक NBFC company की तरह लिस्ट होगा। एट प्रेजेंट में देखिए तो इनके सबसे बड़े कंप्यूटर बजाज फाइनेंस और पेटीएम है। इसके बोर्ड मेंबर में कौन कौन है उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। इस न्यू कंपनी के MD and CEO Hitesh Kumar Sethi को बनाया गया है 3 इयर्स के लिए। MD मींस मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO means chief executive officer. इसके साथ ही फॉर्मर PNB bank के MD and CEO Rajiv Mehrishi को कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है। एंड मुकेश अंबानी की डॉटर ईशा अंबानी को भी नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है। ये सब कुछ RBI के अप्रूवल से हुआ है। यहां आपको दिख ही गया है कि काफी स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट टीम बनाई गई है। तो ये हो गई जियो फाइनेंशियल सर्विस के बोर्ड मेंबर की बात। डिफरेंट ब्रोकरेज फर्म ने इस JFSL के प्राइस को एस्टिमेट किया है। JP Morgan ने एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस 189 का बताया है। सेंट्रम ब्रोकिंग ने 157 से 190 के बीच का प्राइस रखा है। जेफरीज ने प्राइस का एस्टिमेशन 179 का किया है। तो मोटा मोटा जियो फाइनेंशियल सर्विस का प्राइस 150 से 200 के बीच का एस्टिमेट किया गया है। इस डीमर्जर का रेशो 1:1 रखा गया है। इसका मतलब हुआ कि जिसके पास भी reliance का एक शेयर होगा उनको जियो फाइनेंशियल सर्विस के एक शेयर मिल जाएगा। मान लो आपके पास 10 शेयर reliance के हैं तो आपको 10 JFSL के शेयर मिल जाएंगे। आगे चलने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ आपको स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग सभी न्यूज़ टाइम से शेयर की जाती है और इसके साथ ही मैं आपको अपनी वीडियोस के अंदर बेस्ट स्टॉक्स के नेम भी शेयर करता हूँ। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैं डेली आपको बेस्ट से बेस्ट शेयर निकाल के दे रहा हूँ। तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। इस डीमर्जर के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन माइंड में ये आता है कि क्या ये shares free मिल रहे हैं?
तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। देखो, मान लेते हैं कि Jio Financial Services का प्राइस दो सौ रुपये रखा गया है, ये अभी फिक्स नहीं हुआ है, बस एग्जाम्पल के लिए हम मान रहे हैं। एंड reliance का शेयर मान लो अभी छब्बीस सौ का चल रहा है, तो रिकॉर्ड डेट वाले दिन reliance का शेयर चौबीस सौ का हो जाएगा, क्योंकि दो सौ रुपीस का पार्ट्स पर शेयर में से अलग कर दिया गया है, इसलिए इसमें आपको फ्री कुछ नहीं मिल रहा है। छब्बीस सौ का एक शेयर है, मर्जर के बाद उस शेयर की वैल्यू चौबीस सौ हो जाएगी और साथ में आपको दो सौ रुपीस के जीएफएसएल के शेयर मिल जाएंगे। तो I think आपका ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। इसलिए reliance को स्पेशली इसलिए बाय करना कि डी मर्जर में आपको shares free मिलेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। बट हाँ, मैं हमेशा ये बोलता हूं कि reliance जैसी कंपनी में आपको कंटिन्यू इन्वेस्ट करते रहना चाहिए। इसमें आप मंथली एसआईपी मोड चूज कर लो, हर मंथ एक शेयर या दो शेयर या जितना आपकी कैपिटल सूट करे उतने शेयर आप हर मंथ से बाय करते रहो। लॉन्ग टर्म के अंदर ये कंपनी आपको बहुत ही अच्छी रिटर्न देगी। एक क्वेश्चन ये आता है कि reliance के इस डी मर्जर की रिकॉर्ड डेट क्या है। इस डी मर्जर की रिकॉर्ड डेट 20 जुलाई की है। रिकॉर्ड डेट के रिगार्डिंग आपके माइंड में जो क्वेश्चन चलते हैं वो कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन ये आता है कि रिकॉर्ड डेट होती क्या है। देखिए, रिकॉर्ड डेट का मतलब ये होता है कि उस दिन आपके Demat account में कंपनी के शेयर होने चाहिए, तो reliance के शेयर आपके पास अकाउंट में 20 जुलाई तक होने चाहिए। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि क्या हम 20 जुलाई को शेयर बाय कर ले तो वो शेयर डी मर्जर में काउंट होंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। शेयर बाय करने के एक दिन बाद Demat account में शो होते हैं, इसलिए आपको 19 जुलाई तक reliance को बाय करना होगा, तभी आपके शेयर डी मर्जर में काउंट होंगे। थर्ड क्वेश्चन ये हो सकता है कि हमारे पास तो reliance के शेयर ऑलरेडी है, तो हमें क्या करना चाहिए? अगर आपके पास reliance के शेयर ऑलरेडी पड़े हैं तो आपके वो सभी शेयर डी मर्जर में काउंट होंगे, बस आपको उनको 20 जुलाई तक होल्ड करके रखना है। I think record date के रिगार्डिंग सभी क्वेश्चन पे क्लियर हो गए होंगे। तो ये थी पूरी न्यूज़ इस डी मर्जर के रिगार्डिंग। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सभी को शेयर जरूर करना। अभी भी आपका reliance के डी मर्जर के रिगार्डिंग कोई डाउट बचा है तो नीचे कमेंट कर देना, मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूं और रिप्लाई करता हूं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ। Thank you so much.